और्गानिक कैसे हैं सारे के सारे आज किस वीडियो में हम बेस्ट मॉस्चूराइजर की बात करने वाले हैं नहीं नहीं दोस्तों कुछ लोग आपको बस मॉस्चूराइजर के नाम बता देते हैं और ये बताना भूल ही जाते है कि कौन से skin type वालों के लिए कौन सा moisturizer सही रहेगा। तो आज के इस वीडियो में आपको दो बाते पता चलने वाली है। नमबर एक आखिर moisturizer लगाना क्यों ज़रूरी है। और नमबर दो आपके skin type के हिसाब से कौन सा moisturizer आपके लिए best है। तो आईए पहले जान लेते हैं कि आखिर ये moisturizer को लगाना इतना ज़रूरी क्यों है। अब देखो दोस्तों, चेहरे की अरिकतर समस्याए दो कारणों की वज़ा से होती है। पहला dryness यानि तवचा का रूखा हो जाना जिसके कारण चेहरा डल दिखने लगता है। उस पर कभी glow नहीं आपाता और वो दिन प्रति दिन खराब होने लगता है। दूसरा कारण ओइल। तो आईए शुरू करते हैं एक अच्छे moisturizer की तलाश। अब देखो दोस्तों, मैं आपको आपके skin type के हिसाब से कौन सा moisturizer आपके लिए best रहेगा ये बताऊंगा। तो उसके लिए पहले हमारा skin types को जान लेना बहुत जरूरी है। अब देखो दोस्तों, जो face के skin type होते हैं वो 5 प्रकार के होते हैं। नमबर एक, normal skin, यानि ऐसी skin जो की ना जादा dry हो ना जादा oily हो। नमबर दो, dry skin, यानि जिसमें रूखे पन की समस्या होती है। अगर नहाने के तुरंद बाद आपके चेहरे पर dry lines आती है, तो समझ लीजे कि आपकी जो skin है ये dry type में आती है। oily skin, यानि ऐसी skin जिसमें चमक आ जाती है, जो skin तेल चोड़ती है और आए दिन जिनके face पर pimples या acne निकलाते हैं, वो इस skin type में आते हैं। नमबर चार, combination skin, यानि वो skin जो कभी तो बहुत जादा रूखी पड़ जाती है और कभी बहुत जादा तेल चोड़ती है। अगर आपको ये दोनों समस्याय बनी रहती है, तो इसी का मतलब आपकी skin type है combination skin, और नमबर पाच sensitive skin, यानि ऐसी skin जिसमें कुछ भी लगाओ, उन्हें बहुत जल्दी reaction हो जाता है। अगर आपकी skin type sensitive है, तो आपको थोड़ा जादा सतरक रहने की आवशकता हमेशा रहती है। तो अब इन skin type के हिसाब से, आपकी skin type कौन सी है, ये आपको जरूर जरूर पता होगा। तो आईए, अब जानते है, मौस्चुराइजर कौन से बेस्ट है इन सारे skin type के हिसाब से। तो नमबर एक, अब अगर आपकी skin dry है, तो आपको oil-based moisturizer की जरूरत पड़ेगी, तो बात करते है best oil-based moisturizer की। तो देखो दुस्तो पहले नमबर पर आजाता है Cetaphil Moisturizing Cream, ये बढ़िया है, उसके बाद में Cetaphil Moisturizing Lotion for dry and sensitive skin। नमबर तीन, Ponce Dry Skin Cream, नमबर चार, हिमालया का Sensitive Face Moisturizing Cream, इसमें एक Evon की क्रीम भी आती है, नमबर छे, Clinique Moisturizing Surge Intense Cream, अब अगर आपकी skin type dry है, तो इन पाचों में से कोई भी option आप select कर सकते हैं, जो भी आपको आपके budget में लग रहा है, उन्हें आप ले सकते हैं, लिंक्स आपको description में मिल जाएगे, वहाँ से आप सस्ते में भी खरीच सकते हैं, नमबर दो, अब अगर आपकी skin oily है, तो आपको water-based moisturizer का इस्तमाल करना होगा, water-based moisturizer जैसे की Newya Soft Moisturizing Lotion, Clean and Clear Oil-Free Moisturizer, Lacto Calamil Skin Balance Lotion, Neutrogena Oil-Free Moisturizing Lotion, Himalayan Oil-Free Radiance Gel Cream, यह सारे options हैं, अगर आपकी skin oily है, और आपको acne pimples होते हैं, तो इन में से कोई भी आप खरीच सकते हो, links description में हैं, नमबर 3, अब अगर आपकी skin sensitive category में आती है, तो आपको कुछ जादा लगाने की कोई आवशक्ता नहीं है, बस इतना याद रखना है, कि दिन में दो बार अपने चहरे को अच्छे से आपको धोना है, और virgin coconut oil का इस्तमाल अपने चहरे पर जरूर जरूर करे, original virgin coconut oil का link मैंने आपको description में provide करवा दिया है, आप चाहे तो वहाँ से खरीच सकते हैं, या फिर पास के किसी chemist के दुकान से भी खरीच सकते हैं, अब दोस्तों, ये आपके skin type के हिसाब से आपके लिए best moisturizer साबित होगे, ये सारे standard और branded option है, मैंने आपके लिए बहुत महनत से organic yoga कोई भी सम्मन नहीं है, मेरी पूरी कोशिश मेरे देश के लोगों को सचे मन से मदद करना है, उमीद है छोटा सा प्रयास आपको पसंद आया होगा, अगर वीडियो में कोई भी बात गलत या बुरी लगी हो, तो मुझे माफ कर देना, और अगर इस चैनल पर आप नए ह तो प्लीज यार इस चैनल को सस्क्राइब करे बिना कहीं भी मत जाना